लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश के द्वारा शासकीय विद्यालयों में प्रवेश के लिए एक आदेश जारी कर दिया गया था। उसके बाद ये गाइडलाइन जारी की गई है जिसमें बताया गया है कि किस तरीके से admission Procedure को कंप्लीट करना है। So what is worth knowing for you, we are going to watch in this video. आपके जानने लायक इस गाइडलाइन में क्या है वो हम इस वीडियो में देखेंगे। प्रतिवर्ष शैक्षणिक सत्र आपका अप्रैल में स्टार्ट होता है। इस वर्ष कोविड के कारण 15 जून 2021 से प्रारंभ हो रहा है, यानी कि आपके admission आज से स्टार्ट हो रहे हैं। विद्यालयों में 15 जून से 30 जून 2021 तक प्रवेश होगा। कोविड नाइन्टीन की वजह से आपका जो सत्र इतना लेट स्टार्ट हुआ है तो अभी भी उसका कहीं ना कहीं डर बना हुआ है। तो यहाँ पर कुछ व्यवस्थाएं की गई है गवर्नमेंट के द्वारा कि admission Procedure के दौरान भी इन सभी बातों का ध्यान रखा जाए। जैसे कि विद्यार्थियों को विद्यालय में उपस्थित होने से पूर्व समस्त व्यवस्थाएं सुनिश्चित करेंगे। इन व्यवस्थाओं में क्या-क्या ध्यान दिया जाएगा, शाला को सैनिटाइज किया जाएगा, शाला की साफ सफाई होगी, मास्क की व्यवस्था होगी, पानी एवं साबुन अथवा सैनिटाइजर की व्यवस्था और साथ में तापमान चेक करने की सुविधा भी होनी चाहिए। आप सभी स्टूडेंट जानते हैं कि यदि स्टूडेंट्स को एकत्रित कर लिया जाता है अधिक मात्रा में तो भी कोविड नाइन्टीन के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। तो कक्षाओं के आधार पर एक स्लॉट में अधिकतम 25 यानी 25 विद्यार्थियों को बुलाया जा सकेगा। कक्ष में 5 से अधिक विद्यार्थी एकत्रित ना हो यह सुनिश्चित किया जाए। कक्षा कक्ष पर पूर्व से ही प्रवेश कहाँ होगा इसे कागज़ पर लिखकर दीवार या दरवाजे पर चिपका कर रखें ताकि विद्यार्थी अथवा अभिभावक उसी कक्ष में प्रवेश ले। यानी जो भी admission करवाने आते हैं उनको पूर्ण रूप से ये गाइडलाइन मिलना चाहिए कि आपको इस कक्षा में प्रवेश करना है, यानी कि बैनर या फिर कुछ इमेजेस इस तरह के लगाई जाए कि डायरेक्ट जो भी अभिभावक या फिर पेरेंट्स जो भी आते हैं admission के लिए वो डायरेक्ट उसी कक्ष में पहुंच पाएँ जहां पर व्यवस्था की गई हो। और यदि गवर्नमेंट आपकी सुरक्षा के लिए इस तरह के कदम उठा रही है तो विद्यार्थियों को भी कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि मास्क लगा कर आएँ, 2 गज की दूरी बनाएँ और शाला के गेट पर पानी एवं साबुन अथवा सैनिटाइजर की व्यवस्था रहेगी तो वहाँ पर अच्छे से सैनिटाइज करके ही अंदर प्रवेश करें। और साथ में जो अपनी पुरानी पाठ्य पुस्तकें जिनसे उन्होंने अभी तक अध्ययन किया है उनको जमा करेंगे और जो नई पुस्तकों में चेंजेस हुआ है, परिवर्तन हुआ है, उनको लेकर जाएँ। यानी जो नए विद्यार्थी नई शाला में उनको तो पूरी पुस्तकें नहीं चाहिए होगी और उसके बाद में कुछ पुस्तकों में परिवर्तन भी हुआ, मैं आपको इस वीडियो में आगे बताने वाला हूँ। पाठ्य पुस्तकें प्राप्त होने तक पुरानी पुस्तकें विद्यार्थियों को उन्हीं कक्षा के अनुसार वितरित करें। प्रवेश प्रक्रिया हम अब देखने जा रहे हैं इस वीडियो में। प्रवेश प्रक्रिया में आठवीं के विद्यार्थी जो नाइन्थ में प्रवेश करने वाले हैं उनसे संबंधित कुछ यहाँ पर निर्देश दिए गए हैं, जैसे कि माध्यमिक शालाओं के प्रधानाध्यापक निकटस्थ हाई हायर सेकेंडरी विद्यालय के प्राचार्य को समस्त विद्यार्थियों की टीसीएम अन्य जानकारी 16 जून तक आवश्यक रूप से उपलब्ध कराएंगे। यानी कि ये प्रधानाध्यापक का कार्य है कि वह आने वाले गवर्नमेंट विद्यालय में उनकी टीसी 16 जून तक उपलब्ध कराएं। एक परिसर एक साल में कक्षा 8 के विद्यार्थियों की टीसी जारी नहीं होगी, यानी कि आठवीं का कोई विद्यार्थी है और नाइन्थ क्लास भी उसकी उसी परिसर में संचालित होती है, उसी विद्यालय में ऐसी व्यवस्था है कि वो एट्थ के बाद नाइन्थ में जा सकता है, तो टीसी जारी करने की आवश्यकता नहीं है। मैं भी आप सभी ये जानते होंगे। माध्यमिक विद्यालय के प्रधानाध्यापक द्वारा संबंधित छात्र एवं उसके अभिभावक को सूचना दें कि टीसी किस विद्यालय को भेजी गई है, और ये प्रधानाध्यापक का कार्य भी है कि टीसी किस विद्यालय में भेजी गई है। इसके बाद में ये पेरेंट्स पर डिपेंड करता है कि वो टीसी का किस तरीके से उपयोग करना चाहते हैं। मैं सजेस्ट करूँगा कि आप गवर्नमेंट विद्यालय में ही अपने बच्चों का एडमिशन करवाएँ, क्योंकि यदि स्कूल गवर्नमेंट ओपन नहीं होंगे तो प्राइवेट भी ओपन नहीं होंगे, तो आपको ज़्यादा या अतिरिक्त फीस देने की आवश्यकता नहीं है। जिला स्तरीय उत्कृष्ट तथा सभी मॉडल स्कूल कक्षा नौवीं प्रवेश हेतु राज्य ओपन स्कूल द्वारा उपलब्ध कराई गई प्रवेश परीक्षा के परिणाम की मेरिट प्रदेश सूची के आधार पर प्रवेश की प्रक्रिया, यानी कि अभी तक कुछ बच्चों के रिजल्ट नहीं आए हैं तो वो प्रतिशत सूची के आधार पर प्रवेश की प्रक्रिया संपन्न करेंगे। रिक्त सीटों के लिए प्राचार्य स्थानीय स्तर पर आवेदक प्राप्त कर मेरिट के आधार पर प्रवेश दे सकेंगे। जिन स्थानों पर सीटों से कम चयन हुआ है वे रिक्त रहने वाली सीटों के लिए आवेदन 16 जून से आमंत्रित कर मेरिट क्रम में चयन करेंगे। जिन विद्यालयों में व्यावसायिक शिक्षा के ट्रेड संचालित है उस संस्था के प्राचार्य विशेष रूप से ध्यान दें। प्रवेश प्रक्रिया 10 से 11 यानी टेंथ से इलेवंथ में प्रवेश लेने वाले कक्षा नौवीं के समस्त उत्तीर्ण विद्यार्थियों को कक्षा दसवीं में प्रवेशित करेंगे। वो द्वितीय अवसर वाले विद्यार्थियों को प्रावधिक प्रवेश दें, यानी कि अभी वेटिंग लिस्ट में उनको प्रवेश देना है। कक्षा ग्यारहवीं में भी प्रावधिक प्रवेश दिया जाएगा। कक्षा दसवीं की अर्धवार्षिक परीक्षा के प्राप्तांकों के आधार पर मेरिट क्रम में संकायवार प्रवेश दिया जाए, यानी कि अभी दसवीं का रिजल्ट नहीं आया है तो उनको प्रावधिक प्रवेश दिया जाए। जिला स्तरीय उत्कृष्ट एवं सभी मॉडल स्कूल भी कक्षा ग्यारहवीं में प्रवेश हेतु उक्त प्रक्रिया अनुसार प्रवेश प्रदान करेंगे। कौन सी प्रक्रिया? अर्धवार्षिक के प्राप्तांकों के आधार पर, मेरिट के आधार पर। कक्षा इलेवंथ में व्यावसायिक ट्रेड में ब्यूटी एवं wellness, retail, health care, plumbing, agriculture में प्रवेश दिया जाएगा। अब 11 से 12 की प्रवेश प्रक्रिया में हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पर क्या बात की जाएगी। कक्षा ग्यारहवीं के समस्त उत्तीर्ण विद्यार्थियों को कक्षा बारहवीं में प्रवेश दें। नाइन्थ और इलेवंथ का रिजल्ट आ चुका है तो वो सभी प्रवेशित हो जाएंगे। द्वितीय अवसर वाले विद्यार्थियों को प्रावधिक प्रवेश दें, यानी कि उनको वेटिंग लिस्ट में प्रवेश दिया जाएगा। पाठ्य पुस्तकों में कुछ परिवर्तन हुआ है। एनसीईआरटी की कुछ बुक्स है जो नाइन्थ और इलेवंथ में पूर्ण रूप से परिवर्तित कर दी गई थी। साथ में दसवीं और बारहवीं में भी कुछ पुस्तकों में एनसीईआरटी की बुकें पिछले ही गत वर्षों में शामिल कर दी गई है, लेकिन कुछ पुस्तकें हैं जो कि अभी तक वही हैं तो उनमें भी परिवर्तन कर दिया गया है, जैसे कि हिंदी है, अंग्रेजी है, संस्कृत है, उर्दू, समाज विज्ञान, ये आपकी एनसीईआरटी की पाठ्य पुस्तकें होंगी। और कक्षा बारहवीं में हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू, ये आपके नवीन पाठ्य पुस्तकें होंगी। तो इस बात का विशेष रूप से ध्यान दिया जाए। अब हम इस वीडियो में अध्ययन व्यवस्था संबंधी बात कर लेते हैं। तो अभी आपके विद्यालय ओपन नहीं किए जाएंगे। गत वर्ष कोविड के कारण प्रभावित और इस सत्र में ब्रिज कोर्स से शुरुआत की जाएगी, यानी ब्रिज कोर्स के माध्यम से पढ़ाई की जाएगी। और अध्ययन व्यवस्था आपकी जो रहेगी वो दूरदर्शन के माध्यम से की जाएगी। पंद्रह जून से प्रारंभ हो जाएंगे। डिजी लैब के माध्यम से ह्यूमर्स पोर्टल पर कक्षावार, ये सारे तरीके हैं आपके पढ़ने के, इन तरीकों से आपकी पढ़ाई होगी। यानी कि अभी भी आपके स्कूल ओपन होने के कोई चांसेस नहीं है, अभी उसके लिए कोई गाइडलाइन नहीं आई है। यहाँ पर ये समय सारणी है, आप देख लीजिए कि कौन से बच्चों का किस टाइम पर दूरदर्शन पर प्रसारण होगा। ये चैनल से व्हाट्सएप ग्रुप बनाकर विद्यार्थियों को पढ़ना है। ये सारी चीज़ें हैं जो कि प्राचार्य के लिए या फिर आपके शिक्षकों के द्वारा ज़रूरी की जानी चाहिए।
और यदि आप अपनी एनसीईआरटी की इंग्लिश की बुक्स का अध्ययन करना चाहते हैं, अभी आपकी क्लासेज जो है मैंने स्टार्ट कर दी है, नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक इंग्लिश की तैयारी मैं आपको इस चैनल के माध्यम से करवाऊंगा। साथ में आपकी उनकी एक्सरसाइज यानी क्वेश्चन आंसर, ग्रामेटिकल पोर्शन सभी चैनल के माध्यम से आप कंप्लीट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में आपको सभी वीडियो मिल जाएंगे। तो इसके लिए आप I D Y D बनाकर कंप्लीट रखें और ये pdf आपको हमारे telegram चैनल पर मिल जाएगी, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, वहाँ से ज्वाइन कर लीजिएगा। और यदि आपको कोई जानकारी चाहिए तो आप मुझसे instagram आईडी पर मैसेज करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।